नए साल में कानपुर पुलिस भूमाफियाओं पर जबरदस्त नकेल कसने जा रही है। कानपुर पुलिस ने जो प्लान बनाया है उसके तहत भूमाफियाओं का जो गठजोड़ काम कर रहा है उस पर अब तेजी से काम किया जाएगा। साल 2021 और 22 में ऐसे लोग जो जबरन ज़मीनों पर, चाहे वो निजी हों चाहे वो सरकारी हों, ज़मीनों पर कब्जा कर रहे हैं, उनकी लिस्ट बनाई गई है। बाकायदा एक प्लान बनाया गया है और इस प्लान के तहत एंटी ब्लैकमेलिंग सेल का गठन किया जाएगा और उसमें अब लोग डायरेक्ट शिकायत कर पाएंगे। शिकायतकर्ता अपनी शिकायत को बताते हुए पहचान को गोपनीय रखेगा और उसके बाद निजी और सरकारी ज़मीनों पर हो रहे कब्ज़ों के खिलाफ अब कानपुर पुलिस और ज़्यादा त्वरित गति से काम करेगी। संयुक्त पुलिस आयुक्त आनंद प्रकाश तिवारी के माने तो कानपुर पुलिस कमिश्नरी अब इस मामले में काफ़ी सक्रियता दिखाने जा रही है, क्योंकि लगातार इस तरीके की शिकायतें आती हैं जिनका निस्तारण नहीं हो पाता है। बाकायदा एक कॉल सेंटर डेवलप किया जाएगा और इस कॉल सेंटर में डेडिकेशन के साथ आ, इस तरह की शिकायतों का निस्तारण जल्द से जल्द किया जाए, इसके लिए एक सुविधा और एक प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा। इसके साथ ही एंटी ब्लैकमेलिंग सेल काफ़ी ज़्यादा सक्रियता के साथ काम करेगी, इस बात का भरोसा कानपुर पुलिस के द्वारा दिलाया गया। यानी नए साल में भूमाफियाओं की शामत आना तय मानी जा रही है। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।